आज हम बनाएँगे दही वाली भिंडी। यह सब्ज़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आज हम इसे एकदम से रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाकर तैयार करेंगे। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का नानी की रसोई नीलम टेक में। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमने यहाँ पर लिया है भिंडी, जिसे हमने अच्छे से धुलकर साफ करके ले लिया है। लिया है हमने यहाँ पर एक तेज़पत्ता और दो खड़ी लाल मिर्चें। लाल मिर्चें ऑप्शनल हैं, अगर आपको खानी पसंद हो तो आप इसे डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। लिया है हमने यहाँ पर दो बड़ी साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज, एक कटोरी भर के दही, तीन चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच जीरा और कुछ खड़े गरम मसाले। गरम मसालों में हमने लिया है तीन चार लौंग, दो तीन टुकड़े दालचीनी के और सात से आठ काली मिर्च। लिया है हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च। सबसे पहले हम भिंडी को काट लेंगे। एक चाकू की सहायता से सबसे पहले हम भिंडी के ऊपर वाले पोर्शन को काटेंगे और इसके बाद हम भिंडी के बीच में लगा लेंगे चीरा और इसे अच्छे से चेक कर लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना काटे भी इसकी सब्जी बना सकते हैं। इसी तरह से हम सारी भिंडी को काट कर ले लेंगे। हमने यहाँ पर सारी भिंडी को काट लिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा नमक। हल्दी और नमक को हम भिंडी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इन्हें मिक्स करने के बाद हम चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे। भिंडी को हमने चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रखा था। तो चलिए अब हम इन्हें तल लेते हैं। भिंडी तलने के लिए हमने पहले से ही गैस पे कढ़ाई रखी थी और उसमें हमने तेल गर्म होने के लिए रखा था। जब तेल गर्म हो जाए तब हम गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और बारी-बारी से हम कढ़ाई में भिंडी को डाल देंगे। भिंडी को हम मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। अगर हम भिंडी में नमक और हल्दी मिलाकर इसे पाँच मिनट के लिए रख देते हैं तो तलते समय भिंडी का कलर काला नहीं पड़ता है। आप देख सकते हैं कि इनका कलर हल्का हल्का सुनहरा हो गया है। अब हम इन्हें बारी-बारी से कढ़ाई से निकाल लेंगे और बाकी बची भिंडी को भी हम सेम प्रोसेस दोहराते हुए उन्हें भी तल लेंगे। हम इन भिंडियों को भी मीडियम फ्लेम पर हल्का सुनहरा होने तक तलेंगे। जब इनका कलर हल्का सुनहरा हो जाए तब हम इन्हें भी कढ़ाई से निकाल लेंगे। हमने यहाँ पर सारी भिंडियाँ तलकर प्लेट में ले ली हैं। तो चलिए अब हम इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए हमने गैस पे एक दूसरी कढ़ाई रखी है। अब हम इसमें डालेंगे तेल। तेल गर्म होने पर हम इसमें सबसे पहले डालेंगे तेज़पत्ता और हमने जो लाल मिर्चें ली थी उन्हें भी कढ़ाई में डाल देंगे। डालेंगे हम इसमें जीरा और हमने जो खड़ा मसाला लिया था उसे भी हम डाल देंगे। जब वे अच्छे से लाल हो जाए तब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और डालेंगे हम इसमें कटा हुआ प्याज। प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। जब प्याज का कलर हल्का सुनहरा हो जाए तब हम इसमें डालेंगे हमने जो अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया था उसे। अब हम अदरक और लहसुन को प्याज के साथ लाल होने तक लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हम इन्हें भूनते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। आप देख सकते हैं कि प्याज, लहसुन और अदरक का भी कलर अच्छे से लाल हो गया है। अब हम इस स्टेज पर गैस को बंद करेंगे और इसमें हम मसालों को ऐड कर देंगे। डालेंगे हम इसमें हमने जो गरम मसाला लिया था उसे। डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और हमने जो दही लिया था उसे भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम दही को सारे मसालों के साथ अच्छी तरह से बराबर चलाते हुए मिक्स करेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम गैस को ऑन करेंगे और इन मसालों को हम बिना ढके ही चलाते हुए लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। डालेंगे हम इसमें नमक और मसालों को लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। मसालों को भूनते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं कि मसालों ने तेल छोड़ दिया है और इनका कलर भी बहुत ही बढ़िया दिख रहा है।
अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी की मात्रा आप सब्जी में अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसी सब्जी आपको खानी पसंद हो। हमने इसे हल्का सा थिक ही बनाया है। हम फिर से सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इन्हें ढककर हम मीडियम फ्लेम पर एक बढ़िया सा उबाल आने तक पका लेंगे। जब मसालों में अच्छा सा उबाल आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हमने जो भिंडी तल कर रखी थी उन्हें। हम इन भिंडियों को भी ग्रेवी के साथ अच्छे से चलाते हुए मिलाएँगे और भिंडियों को हम ग्रेवी के साथ मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक ढककर पका लेंगे। सब्जी को पकते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गया है और यह बहुत ही बढ़िया से पक चुकी है। अब हम गैस को बंद करेंगे और डालेंगे हम इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को भी हम सारी ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और सब्जी को हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। यह सब्जी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही आसानी से घर पर बनकर तैयार भी हो जाती है। अगर हम इस सब्जी को रेस्टोरेंट या ढाबे में खाने जाते हैं तो हमें यह सब्जी साठ से सत्तर रुपये पर प्लेट मिलती है, तो क्यों ना इसे घर पर ही बनाकर खाया जाए। सब्जी को सर्विंग बाउल में निकालने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर देंगे। आप देख सकते हैं कि दही वाली भिंडी की यह सब्जी बनकर तैयार है। आप लोगों को मेरी यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।